The more I read, the more I acquire, the more I know, I know nothing. Voltaire was extremely right जब उन्होंने ये कहा कि वो जितना ही पढ़ते चले जाते हैं उन्हें इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि अभी उन्हें बहुत कुछ पढ़ना या समझना बाकी है। Hello friends, I am DIKSHA, your mentor for CUET। आइए हम बात करते हैं CUET के ऐसे एग्ज़ाम की जो हाल ही में एक बार हुआ है। और हाँ, स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम दिया है, हमारे पास बहुत सारी रिपोर्ट्स हैं इस एग्ज़ाम की जिनके बारे में हम बात करेंगे। The common university entrance test एक ऐसा टेस्ट जिसे हाल ही में आयोजित किया गया है जो कि सिर्फ एक बार हुआ है। ये कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट जो है ये 45 प्लस, 45 प्लस जो आपकी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें करवाया जाता है और जो कि आपको मौका देता है, स्पेशली उन स्टूडेंट्स को ये एग्ज़ाम मौका देता है जो दूर दूर के प्रदेशों में रहते हैं, जो इंडिया के ईस्ट पार्ट में या और भी दूर प्रदेशों से आते हैं और या जो कि किसी कारणवश अपनी पसंदीदा सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं ले पाते हैं, तो CUET उन्हें एक ऐसा गोल्डन चांस देता है जिसे रिडीम करके वो अपनी पसंदीदा सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं। सो, इससे पहले कि हम बाकी इन्फॉर्मेशन शेयर करें, मैं आपको बताना चाहूँगी कि CUET एग्जैक्टली हम कैसे उसके लिए स्ट्रैटेजाइज हम कर सकते हैं या CUET देने के लिए हमें क्या-क्या स्ट्रैटेजी चाहिए, इसका Exam Pattern क्या होना चाहिए, इसकी फ़ी कितनी है, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ इसमें आती हैं, हम इन सब के बारे में बात करेंगे one by one. So let's just start. जैसा कि हम CUET के बारे में बात कर चुके हैं, सेकेंड पॉइंट जो हमारे पास आता है वो ये है कि CUET कैसा एग्ज़ाम है या आप कैसे इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, इसका मोड क्या है, एग्जामिनेशन मोड CUET का क्या है। मैं आपको बताना चाहूँगी कि जो, अ, CUET का मोड है वो CBT है, जिसे हम कंप्यूटर बेस्ड टेस्टिंग कहते हैं। CUET exam देने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप कंप्यूटर से भली भांति परिचित हो। ऑनलाइन एग्ज़ाम कैसे होता है, कैसे करवाया जाता है, आपको उसमें, अ, टेस्ट कैसे देने हैं या एग्ज़ाम कैसे देना है, कितने मिनट में देना है, कैसे उसको हमें राइट आंसर पे ही टिक करना है, इन सब की जानकारी होना आप सबको बहुत ज़रूरी है। सो, अगर हम टॉप यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो टॉप यूनिवर्सिटीज़ में हमारे पास, अ, AMU है, Aligarh Muslim university, Hyderabad university, Banaras Hindu university, Jawaharlal Nehru university, Kerala university, Kashmir university, ये सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को हम, अ, असिमिलेट करेंगे इन, इस कैटेगरी में जिसे हम कहते हैं, अ, CUET की टॉप यूनिवर्सिटीज़। तो अगर हम CUET के फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करते हैं, यानी हम उसकी फ़ीस की बात करते हैं, तो जो हमारी अनरिजर्व कैटेगरी है उसके लिए हमारा फ़ीस स्ट्रक्चर होगा छः सौ रुपये और जो रिजर्व कैटेगरीज हैं उनके लिए साढ़े पाँच सौ। मैं आपको ये चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगी कि जो फ़ीस स्ट्रक्चर है ये टाइम टू टाइम अपडेट होता रहता है, तो एक बार आप जाके NTA की ऑफिशियल वेबसाइट पे ज़रूर चेक कर लें कि क्या ये फ़ीस स्ट्रक्चर हाल ही में अपडेट हुआ है या नहीं।
नेक्स्ट पॉइंट जो हमारे पास है वो है एग्जामिनेशन फॉर्म। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आज की डेट में हर स्टूडेंट जानना चाहता है कि, अ, CUET के एग्जामिनेशन फॉर्म्स कब से आने वाले हैं या ये एग्जाम कब होगा। So let me tell you, CUET के जो एग्जामिनेशन फॉर्म फिलिंग विंडो है आपकी, ये फरवरी में ओपन हो जाएगी। फरवरी से आप, आपके सामने ये पूरा एप्लीकेशन विंडो आ जाएगा, आपको डिसाइड करना है कैसे कैसे आगे आपको बढ़ते चले जाना है, ठीक है। इसके जो, अ, इसका जो करंट एग्जाम है 2023 अप्रैल का जो थर्ड वीक है उसमें होने की संभावना है। तो हाँ, अपने आप को आप ऐसे प्रिपेयर कीजिए कि 2023 के फरवरी तक आप अपना एक, एक बार के लिए जो कोर्स है, जो आपका सिलेबस है, वो पूरी तरह से आप रिवाइज कर लें और हाँ, पूरी तरह से आप तैयार हो जाएं इस एग्जाम के लिए। तो अगर हम बात करते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न की, तो टोटल यहाँ पे तीन सब्जेक्ट्स होंगे। आइए मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देके समझा देती हूँ आपको कैसे कैसे इन पैटर्न्स को फॉलो करना है या क्या-क्या ज़रूरी चीज़ें हैं जो आपको इस सब्जेक्ट मैपिंग में ध्यान रखनी है। टोटल आपके पास तीन सब्जेक्ट्स हैं। पहला जो आपका सब्जेक्ट है जिसे हम लैंग्वेज बेस्ड मानेंगे, हम मैं शॉर्ट फॉर्म लिख देती हूँ, लैंग्वेज बेस्ड आपका ये सब्जेक्ट है। इसके दो पार्ट्स होंगे बेसिकली, ए और बी। इसमें टोटल आपके जो, अ, तेरह लैंग्वेजेस हैं उसमें ये आपका सब्जेक्ट है, ठीक है। दूसरा आपका पार्ट है जिसे हम डोमेन स्पेसिफिक कहते हैं, ये वो पार्ट है जिसमें आपके टोटल उन्नीस लैंग्वेजेस हैं और ये, ये वो लैंग्वेजेस हैं जो आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ी हैं, या माफ़ कीजिएगा ये वो सब्जेक्ट्स हैं, ये डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स हैं आपके जो आपने ऑलरेडी ट्वेल्थ में पढ़ा है, इलेवन ट्वेल्थ में आपने पढ़ा है और आपको पूरी तरह से इनके बारे में जानकारी है। तो बहुत ध्यान रखिएगा, ये जो दो कॉम्बिनेशंस हैं, ये जो दो सब्जेक्ट्स हैं, इनकी मैपिंग आपको बहुत अच्छे से करनी है। तीसरा सब्जेक्ट जिसे हम जनरल टेस्ट कहते हैं, जीटी लिख देती हूँ मैं, जनरल टेस्ट हमारा है। ये आपको यूनिवर्सिटी वाइज आपको देखना है, जैसे आपका डीयू है तो डीयू के लिए आपको इस थर्ड पेपर की ज़रूरत नहीं है, लेकिन at the very same time अगर हम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की बात करते हैं तो वहाँ अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये थर्ड पेपर जिसे हम जनरल टेस्ट कहते हैं वो बहुत ज़रूरी है। बिकॉज इनिशियली आपके जो दो पेपर्स हैं जिसमें आपकी रीजनल लैंग्वेज, फर्स्ट पेपर में आपकी रीजनल लैंग्वेज भी आएगी और आपकी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ की भाषाएं, डिफरेंट डिफरेंट जो आपके देश हैं उनकी भाषाएं आएंगी। लेकिन जो आपका दूसरा सब्जेक्ट है, हम पहले भी बात कर चुके हैं, ये आपका सब्जेक्ट, अ, स्पेसिफिक है, जो भी आपका इलेवन ट्वेल्थ में सब्जेक्ट था वो आपको चूज़ करना है, बहुत अच्छे से चूज़ करना है। थर्ड जो सब्जेक्ट है आपका वो यूनिवर्सिटी स्पेसिफिक है, तो आपको बहुत ध्यान से इन तीनों सब्जेक्ट्स की मैपिंग करनी है, क्योंकि अगर CUET में आपका ये कॉम्बिनेशन गड़बड़ा गया तो हाँ आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा ये एग्ज़ाम क्रैक करना। बहुत ध्यान से, बहुत सोच समझ के, बहुत आराम से इन तीनों की मैपिंग करनी है आपको। अगर हम एग्जामिनेशन स्ट्रैटेजी की बात करें तो देखिए बहुत ज़्यादा स्ट्रैटेजी इसमें आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ कुछ बेसिक से टिप्स हैं जो कि आपको ध्यान रखना है। ट्वेल्थ पास करने के शायद चालीस से पैंतालीस दिनों में, जो मेरा आकलन है, माफ़ कीजिएगा अगर मैं गलत हूँ तो, चालीस से पैंतालीस दिन के अंदर ये एग्ज़ाम आपके सामने शायद आ जाए। आपको ये ध्यान रखना है कि कैसे ये एग्ज़ाम हो रहा है, कब एग्ज़ाम हो रहा है, डेट्स निकल ना जाएं। दूसरी चीज़ ये कि हमारे बहुत सारे कोर्सेज होते हैं, अपने, अ, कोर्सेज में अपने आप को एनरोल कीजिए आप, और हाँ टाइम टू टाइम रिवीजन, और जिसे हम एक प्रॉपर मेंटरिंग कहते हैं, चाहे वो आपके टीचर्स हों, या आपके ऑनलाइन गुरुज हों, कोई भी हो, प्लीज़ मेक श्योर कि वो आपको अच्छे से गाइड कर रहे हैं और आप उनकी सारी बातों को बहुत अच्छे से फॉलो कर रहे हैं। और अगर हम कुछ ऐसे टिप्स की बात करते हैं जो आपको ये एग्जाम क्लियर करने में हेल्प करेंगे, तो उसके सामने हमारा पहला एग्जाम्पल होगा R P E C. R stands for read, P stands for practice, E stands for evaluate and C stands for conclude. अगर आपने ये चार चीज़ें फॉलो कर ली, ये चार टिप्स फॉलो कर लिए, तो I can guarantee you this thing कि ये एग्जाम बहुत ही आसानी से आप क्लियर कर सकते हैं। So last but not the least and the most important point जिसके बारे में हम यहाँ बात करेंगे वो है वाई टू चूज अस। ऐसा क्या है कि आप हमें चूज़ करें। सो, अगर हम बात करें कि इंग्लिश एज ए सब्जेक्ट क्यों ज़रूरी है, so let me put these figures out to you कि टोटल आउट ऑफ हंड्रेड जो आपका थर्टी नाइन परसेंटाइल है वो इंग्लिश को जाता है, वो इंग्लिश एज ए सब्जेक्ट को जाता है। तो जब भी आप ये सब्जेक्ट चूज़ करें, या आपके सामने मैं एक और आंकड़ा रखना चाहूँगी जहाँ पे आठ हज़ार दो सौ छत्तीस, eight thousand two hundred and thirty six students they have appeared for English examination only. ये स्टूडेंट्स एक बहुत ही बड़ा आंकड़ा है अपने आप में, इसीलिए मैं आपसे कहूँगी कि आपको बहुत ही सोच समझ के चूज़ करना है। So Vineet sir, he is eight times NET, two times J R F and seventeen times SET qualified. He is the star faculty of Sahitya classes and yes, he is the author of three best selling books. तो आई थिंक इतना काफ़ी है और उसके बाद फैसला आपका हो। So with all these information do text us कि आप और क्या जानना चाहते हैं या ऐसी और क्या जानकारी है जो हम आप तक पहुंचा सकते हैं। So till then do like us and subscribe us. Thank you so much.